युफ्ती को कार चलाने का शौक कुछ इसकदर चड़ा कि उसने शोरूम के अंदर ही कार चलाना शुरू कर दिया लेकिन कार को वो कंट्रोल नहीं कर पाई और कार शोरूम का शीशा तोड़कर उर्ती हुई शोरूम से बाहर जा पहुँची वहाँ पर पहले से ही खड़ी दो अन्यकारों को भी टक्कर मार कर नुक्सान पहुचा दिया ये वाक्या सूमबार शाम को जिलामंडी के गुटकर स्थित हुंडाई कंपनी के शोरूम में घटा घटना शाम करीब पांस से साड़े पांच के बीच की बताई जा रही है घटना का CCTV वीडियो शोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है मिली जानकारी के अनुसार सुन्दरनगर क्षेतर का एक परिवार अपनी बेटी के साथ शोरूम में कार देखने के लिए आया था यहाँ इस परिवार ने I20 कार देखी और इसे देखने के बाद सभी लोग शोरूम से बाहर आ गए लेकिन लड़की फिर से शोरूम के अंदर आई और कार की ड्राइविंग सीट पर बैठ कर कार को स्टार्ट कर दिया लेकिन ड्राइविंग सीट पर बैठी लड़की कार को कंट्रोल नहीं कर पाई और कार शोरूम का शीशा तोड़कर हवा में उर्ती हुई बाहर जा पहुँची गनिमत यहरई की कार में बैठी लड़की को कुछ नहीं हुआ शोरूम के जीएम संदीब शर्मा ने बताया की शोरूम और कार का जो भी नुकसान हुआ है कंपनी ने उसकी भरपाई खुच करने का निर्णाय लिया है उन्होंने बताया की पांच लाग के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है और इसकी भरपाई कमपनी द्वारा की जाएगी